हेलो बच्चों, आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। इस वीडियो में बच्चों हम जानेंगे कि आपका कल सुबह जो आपका भौतिक फिजिक्स का जो पेपर होने वाला है बच्चों, इसमें कौन से प्रश्न आने वाले हैं, कौन से ऐसे प्रश्न हैं जो आपके कल सुबह के पेपर में आने वाले हैं। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए, पाँच मिनट का या चार मिनट का ये वीडियो जो होने वाला है ये आपके एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पे आपके पूरे प्रश्न पत्र के बारे में बताया गया है बच्चों कि सभी प्रश्न आपको देखिए छोड़ना कोई भी नहीं है। हो सकता है आपको कोई प्रश्न ना बन रहा हो, लेकिन वो प्रश्न को आप छोड़ना नहीं है। आपने देखिए साल भर मेहनत करी है, साल भर आपने पढ़ा है, कुछ ना कुछ आपको ज़रूर बनेगा, कुछ ना कुछ आप ज़रूर लिख पाएंगे, इसलिए आप छोड़िएगा कोई भी प्रश्न नहीं, ठीक है। आपका जो टोटल पेपर होने वाला है वो होने वाला है सत्तर नंबर का, ठीक है। आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा वो सत्तर नंबर का होगा। इसमें आपको मिलेगा टाइम तीन घंटे का, ठीक है। टोटल क्वेश्चन इसमें उन्नीस आएंगे। अब आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर सभी प्रश्न आपको करने हैं। प्रश्न क्रमांक पाँच से लेकर प्रश्न क्रमांक उन्नीस तक जो आपके प्रश्न दिए होंगे उसमें आपको आंतरिक विकल्प दिए गए होंगे। आंतरिक विकल्प का मतलब ये है कि आपको उसमें अथवा प्रश्न जरूर दिए गए होंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब जो शुरुआत के सबसे स्टार्टिंग के प्रश्न है, जैसा कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, तो ये कितने नंबर के होंगे बच्चों? ये होंगे सात नंबर के। कितने नंबर के? सात नंबर के प्रश्न होने वाले बच्चे। बच्चों आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सत्तर नंबर के पेपर में कुल मिला के ए प्रश्न एक से लेके चार तक सात सात अंक के प्रश्न एक से चार तक सात सात अंक के पेपर होंगे, जिसमें हर प्रश्न पर एक अंक होगा। तो सेवन फोर जो होता है ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट अट्ठाईस नंबर के आपके टोटल अट्ठाईस नंबर का क्या आएगा आपका ऑब्जेक्टिव आएगा। क्या आएगा बच्चों? ऑब्जेक्टिव, ठीक है। ये हो गया ऑब्जेक्टिव हमारा, ठीक है। तो अट्ठाईस नंबर के आपको आपके ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं। आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ना ही किसी प्रकार की चिंता करनी है। आपने एक बार यदि मन लगाकर पढ़ाई कर ली, आपने ऑब्जेक्टिव हल कर लिए, ठीक है, तो आपको क्या है, ये आपका पूरा पेपर आपको बन जाएगा। ना आपको किसी प्रकार की चिंता करनी है, ना आपको परेशान होना है, ठीक है। तो देखिए, पहले की यदि आपको प्रश्न के बारे में, प्रश्न पत्र के बारे में पता होगा तो पहले के समय में क्या होता था बच्चों कि मात्र पाँच प्रश्न आते थे। कितने प्रश्न आते थे? पाँच प्रश्न आया करते थे। लेकिन अब आपको कुल कितने प्रश्न आ रहे हैं पूरे प्रश्न पत्र में? सात प्रश्न आ रहे हैं। कितने आ रहे हैं? कुल सात प्रश्न आपको दिए जा रहे हैं, ठीक है। टोटल सात प्रश्न दिए जा रहे हैं, मतलब सात ट्वेंटी एट नंबर आपको ऑब्जेक्टिव के माध्यम से आप गेन कर सकते हैं। यदि आपने ऑब्जेक्टिव अच्छे तरीके से सॉल्व कर लिया तो आपका पेपर बिल्कुल इजी आ रहा है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बस आप मन लगा के पढ़ाई करिए। और ये जो मैंने प्रश्न पत्र आपको बताया हुआ है, ठीक है, यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया था, ये जो प्रश्न पत्र है, ये क्वेश्चन उसको आप तैयार कर लीजिए। ये क्वेश्चन फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, फिफ्टी से सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा इसमें गारंटी है कि ये प्रश्न पत्र, ये क्वेश्चंस आपको पेपर में ज़रूर आएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी मैंने जो आगे बताया है, इन प्रश्नों को भी आप बच्चों सॉल्व कीजिए, ठीक है। इन प्रश्नों के माध्यम से आपको क्या होगा, मदद मिल जाएगी। ओके, तो परेशान नहीं होना है आपको, बस मन लगा कर क्या करना है, पढ़ाई करनी है, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन आप देख लीजिए, इन क्वेश्चंस का आप ज़रूर प्रैक्टिस करेंगे। ये देखिए यहाँ पर इन क्वेश्चंस की आपको ज़रूर प्रैक्टिस करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए रिक्त स्थान, पहले समय की बात करें बच्चों, रिक्त स्थान भी कितने होते थे, पांच रिक्त, पांच रिक्त स्थान आते थे, पांच खाली स्थान आते थे और क्या हो जाता था, हमारा <clears throat> पेपर पूरा हो जाता था। लेकिन अब आपको सहूलियत दी जा रही है, आपके लिए पेपर आसान कर दिया गया है। आपके पास सात नंबर के क्या आ रहे हैं, अब सात नंबर के क्या आ रहे हैं आपको, खाली स्थान आ रहे हैं, ठीक है। इनको भी आप यदि आसानी से हल कर लेते हैं तो आपका क्या होगा, आपके सात नंबर पक्के हैं और इस प्रकार से आपका पूरा पेपर धीरे धीरे हल होता जाएगा, ठीक है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है बच्चों, यहाँ पर आपको सही जोड़ी दी गई है। क्या दी गई है, सही जोड़ी। और यहाँ पर आप जब ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे भी आपको लिखा हुआ दिखाई देगा, ये सही जोड़ी भी जो है, सही जोड़ी है वो कितने नंबर की है सही जोड़ी, बताइए। सही जोड़ी भी है अपनी सात नंबर की, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे करना क्या है, आपको लोगों को लग रहा होगा काफ़ी समय वेस्ट हो रहा है इस वीडियो के माध्यम से, पर बिल्कुल ऐसा नहीं है बच्चों। मेरा फोकस ये है कि आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट मिले। ये जो क्वेश्चन है, मैं चाहता हूँ आप इन क्वेश्चन की ज़रूर प्रैक्टिस करें। आपने जो तैयारी करी है वो तो बहुत अच्छी बात है, पर मैं चाह रहा हूँ बच्चों इन क्वेश्चंस की आप ज़रूर प्रैक्टिस कर लें। क्यों? क्योंकि ऐसा ना हो कल जब आप पेपर दे के आएँ और उसके बाद ये वीडियो देखें और आपको लगे कि काश मैंने ये वीडियो पहले देख लिया होता, काश मैंने इस वीडियो के माध्यम से पढ़ाई कर ली होती। तो बच्चों मैं आपसे बहुत रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आपने साल भर इतनी मेहनत करी है, आप एक घंटे का समय निकाल कर इस, इस प्रश्न पत्र के माध्यम से थोड़ी सी पढ़ाई और कर लें। हो सकता है इसी की मदद से आपके साठ सिक्सटी प्लस नंबर भी आ जाएं, तो मुझे बहुत खुशी होगी। आप पेपर देने के बाद ज़रूर कमेंट करके बताना और इसके बाद जो मैं आंसर शीट डालने वाला हूँ उसे भी ज़रूर देखना बच्चों। आप चलो आगे बढ़ता हूँ और अब मैं आपको बताने वाला हूँ ये जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी है बच्चों, इसमें आपको एक शब्द में उत्तर देना, मतलब सॉरी एक वाक्य में उत्तर देना है, ठीक है बच्चों। तो इसकी भी आप तैयारी कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर जितने भी प्रश्न दिए हैं इनको आप देखिए, इनका क्या उत्तर होगा, इसकी तैयारी कीजिए, इसकी प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। परेशान नहीं होना है आपको, क्या करना है, बस मन लगाकर इन सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है।
और आगे बढ़ते जाना है। अब यहाँ पर देखिए पाँचवें नंबर, ये है हमारा पाँचवें नंबर का क्वेश्चन। पाँचवें नंबर के क्वेश्चन से जैसा कि पहले बताया गया था, पाँचवें नंबर के क्वेश्चन से क्या हो गया है, सॉरी, पाँचवें नंबर के क्वेश्चन से ये हमने बना दिया बॉक्स आपका। पाँचवें नंबर के क्वेश्चन से देखिए दो नंबर के ऑब्जेक्ट, सॉरी ऑब्जेक्टिव कह रहे हैं, अथवा वाले क्वेश्चन हमारे स्टार्ट हो गए हैं। और यहाँ पे इनके नंबर्स कितने हैं, दो नंबर, दो नंबर दिया हुआ है बच्चों, दो नंबर का ये प्रश्न आ रहे हैं। अब आपको ये प्रश्न क्वेश्चन कंटिन्यू चलते जाएंगे। यहाँ पर भी देखिए ये भी दो नंबर का प्रश्न है, ये भी दो नंबर का प्रश्न है। इस प्रकार से ये दो दो नंबर के प्रश्न आपके यहाँ पे भी चलते जा रहे हैं। ये देखिए ये दो नंबर के प्रश्न हैं। और यहाँ पर आप जब फोकस करेंगे बच्चों तो यहाँ पे अथवा आपको ज़रूर दिया जा रहा है, अथवा प्रश्न आपको ज़रूर दिए जा रहे हैं, है ना। तो इनमें भी आपको चिंता नहीं करनी है। क्या करना है, ये देखिए एक से एक दो, तो इन सारे क्वेश्चंस की बच्चों आप प्रैक्टिस ज़रूर कर लो, है ना। इतना समय आपने पढ़ाई की और यदि आपने ये इस प्रैक्टिस सेट के प्रश्न पर प्रैक्टिस सेट्स के प्रश्न पत्र को हल नहीं किया तो क्या है ना। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस प्रश्न पत्र को ज़रूर हल करें, पूरा प्रश्न पत्र देखें और इसके माध्यम से आप क्या करें, अपने पेपर की तैयारी करें, ठीक है। वैसे तो आप लोगों को बहुत से प्रश्न अभी से बनते होंगे, लेकिन कुछ प्रश्न यदि आपको ऐसे लग रहे हैं जो आपसे नहीं बनते हैं, जो हाँ आपने तैयारी के दौरान ध्यान नहीं दे पाया है ना, तो उनकी एक बार ज़रूर प्रैक्टिस करें बच्चों। ये बहुत ज़रूर ज़रूरी प्रश्न पत्र है, इसके माध्यम से आपके सिक्सटी प्लस नंबर भी आपके हासिल कर सकते हैं और हो सकता है कि कोई सेवेंटी भी टच कर जाए। जी हाँ बच्चों, आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं कि जो सेवेंटी में फुल में फुल मार्क्स में हासिल कर सकते हैं। कुछ भी असंभव नहीं होता है दोस्तों, सब कुछ संभव है यदि आप मेहनत करें, ठीक है। यदि आप मन लगा के पढ़ाई करें, क्या करें, मन लगा कर पढ़ाई करें, मेहनत करें, क्या करें, मेहनत करें। और मेहनत के साथ साथ क्या होता है बच्चों, कड़ी मेहनत और एक होती है चतुर मेहनत। चतुर मेहनत को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, स्मार्ट वर्क। क्या बोलेंगे बच्चों, स्मार्ट वर्क, ठीक है। तो आपको कड़ी मेहनत भी करनी है और स्मार्ट चतुर मेहनत भी करनी है, ठीक है। और मन लगाकर पढ़ना है, मतलब स्मार्ट वर्क करना है, जिससे आप क्या कर सकें, अच्छे से अच्छे नंबर हासिल कर सकें, ठीक है। अब यहाँ पर आप ध्यान से देखिए कि कहाँ पर ये आपके तीन नंबर वाले प्रश्न स्टार्ट हो गए हैं। थर्टीन नंबर से, थर्टीन नंबर से आपके देखिए, थर्टीन नंबर से आप देखेंगे, ध्यान से देखेंगे तो आपको थर्टीन नंबर में से क्या हो रहा है, ये तीन नंबर के प्रश्न आपके स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ तक दो नंबर के प्रश्न चलते रहे, पांचवा से लेके आपके बारहवां तक क्या होंगे, दो नंबर के प्रश्न आएंगे। फाइव से ट्वेल्व तक दो नंबर के कितने प्रश्न आएंगे, दो नंबर के प्रश्न आएंगे, ठीक है। अब आगे कितने नंबर के आ रहे हैं, तीन नंबर के। इनमें से देख लीजिए बच्चों, जो क्वेश्चन आपको नया लग रहा है, जिस क्वेश्चन की आप तैयारी नहीं कर पाए, उस क्वेश्चन को हल कर लें आप। और इनमें भी देखिए आपको अथवा प्रश्न जरूर दिखाया जा रहा है, अथवा मतलब हर जगह है, आपको ऑप्शन जरूर दिया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, यहाँ पर देखिए फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन भी जो है वो भी तीन नंबर का है अपना। ये सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन तीन नंबर का है। अब सिक्सटीन के बाद जो क्वेश्चन है, सिक्सटीन के बाद क्या आता है बच्चों, सेवनटीन आएगा। अब सेवनटीन नंबर का जो क्वेश्चन है ये भी क्या हुआ है, ये क्वेश्चन भी आपको सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन जो है वो तीन नंबर का दिया हुआ है, लेकिन सिक्सटीन के बाद जो सेवनटीन नंबर आया है, सेवनटीन नंबर से क्या हो रहा है, सेवनटीन नंबर से हमारे जो क्वेश्चन का अंक है वो बढ़ चुका है, ठीक है। यहाँ तक आपको तीन नंबर के तीन नंबर के प्रश्न मिले। अब लेकिन अब लेकिन जो सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन आया है, ये देखिए सोलहवां नंबर तक आपको तीन नंबर के प्रश्न मिले। इनमें देख लीजिए, आपने जो प्रश्न की तैयारी नहीं की है उनको पढ़ लीजिए आप, इससे पहले कि वीडियो पॉज वीडियो को पॉज कर लें, क्वेश्चन को लिख लें, क्वेश्चन को पढ़ लें, है ना। और जहाँ भी दिक्कत जाए आपके पास सॉल्यूशन तो होंगे, उन सॉल्यूशन की मदद से आप आंसर देख सकते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पे ध्यान दीजिए सत्रह, अठारह और उन्नीस, क्योंकि आपने स्टार्टिंग में जो देखा है वहाँ पे लिखा था कि सत्रह से लेके अठारहवें नंबर, सॉरी फर्स्ट एक से लेके अठारह तक प्रश्न दिए हैं, है ना। एक से चार तक ऑब्जेक्टिव हैं और पाँच से लेके उन्नीस तक आपको थ्योरी प्रश्न हैं, जिनके लिए आपको अथवा दिया होगा, जैसा कि यहाँ पे अथवा आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये उन्नीस नंबर का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है बच्चों, उन्नीस नंबर का हमारा लास्ट क्वेश्चन है और इनके लिए कितनी अंक निर्धारित हैं, अधिकतम चार अंक है। लेकिन अठारह और उन्नीस के लिए कितने लिए, अठारहवां और उन्नीस प्रश्न के लिए यहाँ पे नंबर को बढ़ा दिया गया है, पाँच पाँच नंबर कर दिया गया है, ठीक है। तो इनकी आप तैयारी अच्छे से करें। यदि आपने इनकी तैयारी नहीं करी है इन प्रश्नों की, इनमें से कोई प्रश्न आपका छूट रहा है तो उसको आप ज़रूर पढ़ें, ठीक है। ऐसा ना हो कि कल आप पेपर दे के आएँ और फिर उसके बाद ये वीडियो देखें तो आप कहें कि हम काश हमने ये वीडियो पहले देख लिया होता, इसकी तैयारी कर ली होती। तो इसलिए बिल्कुल देर ना करें बच्चों, मन लगा के पढ़ें और जो प्रश्न आपने अभी तक तैयार नहीं किया उसकी तैयारी करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को, चैनल पर बने रहें, चैनल पर हम बहुत सारे वीडियोस ला रहे हैं, आपके पूरे एग्ज़ाम की तैयारी, पूरे एग्ज़ाम के क्वेश्चन पेपर हम ज़रूर लाएंगे इसमें, ठीक है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, पूरे स्कूल के ग्रुप में शेयर करें आप, ठीक है। Thanks for watching, thanks, okay. ये लीजिए, हमने आप लोगों के लिए इमोजी भी बना दिया अच्छा सा, ठीक है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ओके।